Good morning to friends, welcome back to our next science class So students in last class we are discussing about the excreation and about excreation in plants, excreation in animals and last topic excreation in humans So to be continue in this chapter our next topic is the urinary system The excreatory system also called urinary system देखिए जो excreator system होता है उसे हम urinary system भी कहते हैं produce, store and eliminates urine जिसके जार क्या होता है जो waste product होते हैं वो eliminate जो होते हैं वो urine के तुरू बाहर कर दिये जाते हैं In humans it includes two kidneys, two uterus and the bladder and the urethra देखिए जो human होता है जो मानव सरीर होते हैं उनमें दो kidney होती है दो uterus होते हैं bladder होता है and urethra होता है देखिए आपको diagram में दिख रहा है like two kidneys, ureter, two ureters, urethra and urinary bladder आता है first kidneys kidneys are small being shaped organ which filter blood to remove urea जो kidney होती है उसका work क्या होता है वो blood को क्या करता है filter करता है and urea and other waste is along with excess water वो क्या करता है उसे जो extra पानी रेता है जो best product रेता है वो kidney से बाहर आ जाता है each kidney consists of millions of nephrons which help in filtering blood और जो kidneys होती है उसमें बहुत सारे nephrons होते हैं बहुत ज्यादा मात्रा में nephrons का एक network होता है जो क्या करता है blood को filtering कंदे में help करता है nephrons are coiled tube with a cube shape funnel और जो nephrons होती है वो किस प्रकार होती है वो होती है coiled जैसी होती है just like a coiled उस type की होती है funnel जैसी in which the process of filtration takes place जहां पर क्या होता है blood का filtration होता है the nephrons are surrounded by a network of capillaries और जो nephrons होती है उनके आसपास capillaries tubes होती है waste in the form of urine is filtered out through the funnel और जो भी waste रहता है urine के साथ साथ urine के form में हमारे one filtered होकर funnel से बाहर निकल जाता है the urine collected by nephrons move into two long tubes अब जो urine होता है वो nephrons में collect होने के बाद two tubes में आता है जिसे बोलते हैं one from each kidney known as urethra जिसे हम urethra के नाम से जानते हैं यह होती है blood vessels जो आपको blue and red color के दिखरी है यह होती है हमारी kidneys और यह होते हैं दो यह लोग लगी ट्यूब दिखरी हैं इन्हें बोलते हैं यूरेथरा ओके आम आता है uratars uratars sorry uratars okay uratars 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 are tube which pass the urine format देखिए अब दो uratars का वाग क्या होता है वो क्या करता है urine को pass करता है format यहां से निकाल कर in the kidneys to urinary bladder जिसमें कहां आता है वो urinary bladder में आता है आप कोई गूल स्वेब दिख रहा है यहां पर आता है इस ट्यूब के थूरू urinary bladder बोलते हैं जिसे urinary bladder the urinary bladder is a small muscular bag like organ अब भी आपने देखा था जो urinary bladder होता है एक बेग जैसा small organ होता है swell of vein full of urine तो वो क्या होता है जब उसमें अंदर urine full हो जाती तो वो अपने आप फूल जाता है it's shrink in size after urine is explet out और जैसे urine हमारे बाड़ी से बाहर होती है वापस कैसा हो आता है श्रंक हो जाता है श्रंक हो जाता है आप आता है यूरेत्रा यूरेत्रा इस दर ट्यूब डैट अलाउद पासेज ओफ यूरीन और जो यूरेत्रा होता है उसका बक्या होता है वो यूरीन को पासेज थ्रो करने में help करता है अहल्दी यूमन बिंग पासेज आउट 1.5-2.5 लिटर ओफ यूरीन एवरी डै और जो यूमन बिंग जो यूमन हैल्दी यूमन जेती है जो स्वस्थ माना हो रहते हैं उनमेंसे 1.5-2.5 लिटर तक यूरीन एक दिन में पास करना चाहिए ताकि हमारी किटनी भी हैल्दी यूमन बिंग शुट ड्रिंग एटलिस 2-3 लिटर ओव वाटर तो कीप दा कॉंसेंट्रेशन ओफ यूरिया इन और इन दबॉड़ी और एक स्वस्थ मानाव को एक मतलब मानाव को ही 2-3 लिटर पाने दिन भर में पीना चाहिए ताकि जो उनकी यूरिया बगेरा है बॉड और बोट दा किड्नी आस मैलिफ्लेक्टिंग इन देखिए कुछ कुछ डिसे से कारण जिसे एक या दो किड्नी होती है हमारे बॉड़ी में तो उसमें से एक या कभी-कभी दोनों किड्नी क्या होती है खराब हो जाती है इन दिस केस एन आर्टिफिशल सिस्टम इस कीज रहता है जिसकी दोनों या एक किड्नी खराब हो जाती है तो अपने सारे वेस्ट प्रोड़क्ट उस के द्वारा बाहर करता है इस प्रोसेस इस कॉल्ड डायलेसीज जिसे बोलते हैं डायलेसीज डायलेसीज वर्क ऑन्द प्रिंसीपल ऑफ सिलेक्टिव डिफ्यूज गुशन मॉलिक्यूल्स अक्रोसेमी परिमेबल मेंब्रेन अब डायलेसीज होता है वो किस द्धान पर वक करता है सेलेक्टिव डिफ्यूजन जो चुनी हुई मॉलिक्यूल से जहते हैं एक्रोब हो सहीं पर मेंबरेन के तुरू बाहर निकल जाते हैं इसमें से पूरे नहीं निकलते हैं कुछ कुछ चीज़े ही उनमें से निकल पाती है जर्ट लाइक नेच्रल किड्नी इन दीज दा सर्कुलिंग ब्लड जैसे हमारी नेच्रल किड्नी वर्क करती हैं उसी प्रकार यह डायलेसिस भी वर्क करता है दा सर्कुलेटिंग ब्लड इस फिल्टर इन अ जाता है उसी प्रकाव वक करता है सम्टाइम्स बोद दा किड़नी ऑफ परसन इस्टाड मैल फंक्शनिंग और फंक्शन कम्प्लेटली कभी कभी ऐसा होता है हमारी दोनों किड़नी रेती ही वो इस्टार्ट कर देती है फंक्शन करना अंडर सच कंडिशन और किड़नी इस ओप्टेंट फ्रॉम अनादर पर्सेंट एंड ट्रांस्प्लेंट इन्टू दा पेसें तो इसकी बात क्या करते हैं जो बेसेंट की किड़नी खराब हो जाती है मुझके अंदर अपनी डेट या लेविंग किड़नी जो रहती उसे ट्रा अंश्योट मर्स नम्बर में जो बीद सो इस्पैक्ड इस्पीक सिस्टम करत रहायों आए, उस् rifiakड को कम होता है लेविए, चरीज मौन तरहरां प्लॉत्थ एंड और के स्क्रा क्यांकि इसवाइट इस फैसलीटी जो क्या। of amino acids water blood a और b blood और water दोनों या none of this so answer is blood human heart beats time a minute human heart जो होती है माना जो धड़कन होती है वो कितने मिट में कितने time एक मिट में होती है answer is 72 which of the following contain hemoglobin hemoglobin किस में होता है wbc rbc platelets या all of this so answer is rbc जीचे कानद हमारा blood current red होता है blood carries oxygen food waste all of this so answer is oxygen next fill in the blanks the transport system in plants is called answer is vascular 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 osmosis osmosis is defined as the movement of water molecule from an area of higher concentration to an area of lower concentration across a semi permeable membrane के द्वार ओस्वोसिस कर सकने the liquid carrying food to all parts of the plant is non-age answer is transpiration t-r-n-s p-i-r-a-t-i-o-n transpiration blood cells are suspended in a fluid medium called answer is plasma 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 are qualitative with a cup shape funnel in which the process of filtration take place क्या होता है हमारी kidney के अंदर जिनके जो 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 ब्लट को filtration करने में help करती है जो coil जैसी होती है answer is nephron next true or false phloem carries food prepared by leaves to different parts of the plant phloem होता है वो फूड को पत्तियों से हर एक पार्ट में पजाने का बग करता है state true most plant most part of plasma is made up of water plasma का अधिक तर्ड पार्ट पानी से बना हुआ होता है state is that true we carry oxygenated blood from heart to different parts of the blood body state false fourth is a person who with blood group O can donate blood to pressure with any blood group जिस वेक्ति का blood group O होता है जो डोनेटर होता है जो दाता होता है वो किसी भी वेक्ति की person को blood को दे सकता है state true uterus pass the urine formed in the kidneys to the urinary bladder state true so strength number chapter will finish the next class we start our next chapter thank you have a nice day